Hello friends, welcome to our channel future online classes. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे maths, English, science, E V S और हिंदी को पढ़ाने के लिए आप कौन कौन से विधियों का प्रयोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें हम बात करते हैं गणित शिक्षण विधियों के बारे में, यानी कि यदि आप गणित पढ़ाना चाहते हैं तो आप कौन कौन से शिक्षण विधियों का प्रयोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप लेक्चर मेथड का प्रयोग कर सकते हैं, इसको हिंदी में बोलेंगे कौन सा विधि, व्याख्यान विधि। दूसरा आपका हो जाएगा इंडक्टिव मेथड। तीसरा आपका हो जाएगा डिडक्टिव मेथड, यानी कि इंडक्टिव कहने का मतलब कि आगमन विधि और डिडक्टिव कहने का मतलब निगमन विधि। चौथा आपका हो जाएगा ह्यूरिस्टिक मेथड, यानी कि अन्वेषण या खोज विधि। पांचवा आपका हो जाएगा डिस्कवरी मेथड, जिसको हिंदी में क्या बोलेंगे, खोज विधि बोलेंगे। छठा आपका हो जाएगा एनालिटिक मेथड, यानी कि विश्लेषणात्मक विधि। सातवां आपका हो जाएगा सिंथेटिक मेथड, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं हम लोग, संश्लेषणात्मक विधि। आठवां आपका हो जाएगा प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड, यानी कि समस्या समाधान विधि। नौवां आपका हो जाएगा लेबोरेटरी मेथड, यानी कि प्रयोगशाला विधि। और आपका दसवां हो जाएगा प्रोजेक्ट मेथड, यानी कि प्रोजेक्ट विधि। तो ये होता है आपके गणित शिक्षण विधियाँ जो दस महत्वपूर्ण है, जो आप गणित शिक्षण पढ़ाने के दौरान दस दस विधियों का क्या कर सकते हैं, प्रयोग कर सकते हैं। अब आगे जानते हैं हम लोग इंग्लिश के बारे में कि आप इंग्लिश पढ़ाने के दौरान आप कौन कौन सी विधियों का प्रयोग कर सकते हैं। तो इंग्लिश पढ़ाने के दौरान सबसे पहले आप ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड का प्रयोग कर सकते हैं। उसके बाद आप the direct method का प्रयोग कर सकते हैं। तीसरा आपका हो जाएगा the audio lingual method का प्रयोग कर सकते हैं आप इंग्लिश पढ़ाने के दौरान। चौथा आपका कौन सा हो सकता है, सजेस्टोपेडिया हो सकता है। पांचवा आपका साइलेंट वे हो सकता है। छठा कौन सा विधि हो सकता है आपका, टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स हो सकता है। सातवां आपका कौन सा हो सकता है, कम्युनिटी लैंग्वेज लर्निंग हो सकता है। आठवां आपका कौन सा हो सकता है, आठवां तो हो ही गया आपका कम्युनिटी लैंग्वेज लर्निंग। नौवां आपका कौन सा हो सकता है, टास्क बेस्ड लर्निंग। और दसवां कौन सा हो जाएगा आपका, लेक्सिकल अप्रोच। तो ये कौन सी है, ये आपको इंग्लिश पढ़ाने के दौरान आप इन सब विधियों का प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट हम जानते हैं अब साइंस पढ़ाने के दौरान आप कौन कौन सी विधियों का प्रयोग कर सकते हैं, यानी कि मेथड्स ऑफ टीचिंग साइंस, यानी कि आप साइंस पढ़ाने के दौरान कौन सा कौन कौन से शिक्षण विधियों का प्रयोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप कौन सा मेथड यूज कर सकते हैं, आप फील्ड ट्रिप या एक्सकर्सन मेथड। उसके बाद आप डेमोन्स्ट्रेशन मेथड का भी प्रयोग कर सकते हैं साइंस पढ़ाने के दौरान। उसके बाद आप प्रोजेक्ट मेथड का प्रयोग कर सकते हैं। चौथा आपका कौन सा है, प्रोसेस बेस्ड टीचिंग मेथड। पांचवा आपका हो सकता है इंक्वायरी अप्रोच मेथड। छठा हो सकता है लेबोरेटरी या एक्सपेरिमेंटल मेथड। सातवां आपका हो सकता है लेक्चर मेथड। और आठवां कौन सा, कोऑपरेटिव लर्निंग। और नौवां आपका डिस्कशन मेथड। तो इन सब विधियों के दौरान आप क्या कर सकते हैं, साइंस शिक्षण विधि कर सकते हैं, यानी कि आप क्लास में साइंस को इन सब विधियों के माध्यम से बच्चों को पढ़ा सकते हैं। अब हम जानते हैं इन्वायरमेंटल स्टडी को आप कौन कौन विधियों के दौरान बच्चों को पढ़ा सकते हैं, यानी कि methods of teaching environmental studies, यानी कि बच्चों को ई वी एस पढ़ाने के लिए ई वी एस पढ़ाने के दौरान आप कौन कौन से शिक्षण विधियों का प्रयोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप उसमें आपका आ जाएगा डिस्कशन मेथड, उसके बाद आपका प्रोजेक्ट मेथड, तीसरा हो जाएगा प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड, चौथा हो जाएगा ऑब्जर्वेशन मेथड, पांचवा हो जाएगा ड्रामाटाइजेशन, यानी कि ड्रामा करा के बच्चों को आप ई वी एस पढ़ा सकते हैं। और छठा कौन सा हो जाएगा आपका फील्ड ट्रिप, यानी कि बच्चों को कहीं घुमाकर भी आप क्या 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 कर सकते हैं, ई वी एस का ज्ञान दे सकते हैं। आपका लास्ट है हिंदी शिक्षण विधियों के बारे में जानेंगे कि आप हिंदी पढ़ाने के दौरान कौन कौन से शिक्षण विधियों का प्रयोग कर सकते हैं। तो हिंदी पढ़ाने के दौरान सबसे पहले आप कौन सा विधि का प्रयोग कर सकते हैं, अनुकरण विधि का, यानी कि सिमुलेशन मेथड का प्रयोग कर सकते हैं। उसके बाद आपका हो जाएगा प्रत्यक्ष विधि, यानी कि डायरेक्ट मेथड। तीसरा आपका हो जाएगा व्याकरण विधि, ग्रामर मेथड। चौथा आपका हो जाएगा इकाई विधि, यानी कि यूनिट मेथड। पांचवा हो जाएगा आपका आगमन विधि, यानी कि अराइवल मेथड। छठा हो जाएगा आपका निगमन विधि, यानी कि डिडक्टिव मेथड। सातवां आपका कौन सा हो जाएगा प्रयोजन विधि, यानी कि पर्पस मेथड। आठवां आपका हो जाएगा प्रोजेक्ट विधि। और नौवां कौन सा हो जाएगा आपका समस्या समाधान विधि, यानी कि प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड हो सकता है आपका। और दसवां हो जाएगा समवाय विधि। समवाय विधि क्या होता है, इस विधि में व्याकरण शिक्षण को गद्य और पद, यानी कि गद्य और पद दोनों शिक्षण विधियों के माध्यम से क्या कर जाता है, क्या किया जाता है, बच्चों को सिखाया जाता है। तो ये थे आपके आज का वीडियो। इस वीडियो में हमने बात किया मैथ्स को किस किन किन वीडियो से पढ़ा सकते हैं, इंग्लिश को किन किन वीडियो से पढ़ा सकते हैं आप, साइंस को कौन कौन सी वीडियो के द्वारा पढ़ाया जाता है, और ई वी एस और हिंदी को आप किन किन शिक्षण विधियों के द्वारा बच्चों को बता सकते हैं। तो ये वीडियो मतलब काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके मतलब एग्जाम के लिए। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले।